दोस्तो इस Study91 की यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और आप सभी के डिमांड पर आज कमेश्टी की क्लास में मैं पढ़ाने वाला हूँ Periodic Table के बारे में दोस्तो ये Periodic Table वही टेबल है जिसको आप आज तक याद नहीं कर पाएं सभी बात है कि आपको तरीके से याद नहीं कराएं गया और वैसे भी आज मैं जब ये टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ ना तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है एक चीज याद रहें के दोस्तो इस टॉपिक के लिए मैंने अथा मेहनत किया इतना मेहनत जो आप वीडियो देखने के बाद समझ जाओगे कि आखिर में मैंने कितना तयारी के साथ इस चीज को तयार किया और इस वीडियो को तयार किया गया ठीक है तो आज आप बहुत ऐसा वीडियो नहीं देखा होगा बहुत तरीका आपने देखा है ना इसी तरह से आप प्रियोडिक टेबल पढ़ते हो भाई हेली नाने की रवसे भर्याद बेटा मांगे कार सेंट्रो बाप रे यही सब पढ़े हो ना यार फालतू की बाते हैं यह सब फालतू की बाते है ऐसे नहीं पढ़ा जाता मेरे भाई फिर ऐसे नहीं पढ़ते हैं तो इसको पढ़ते कैसे हैं एक बार आप पूरे वीडियो को देखो आपको इतना मज़ा आने वाला इस periodic table में कि आपको believe नहीं होगा कि chemistry का इतना बड़ा topic आपने चुटकियों में याद कर लिया और चुटकियों में समझे लिया एक चीज़ और याद रखे हमारा application आचुका है तो आप play store से जाके download कर सकते हैं और उसके माध्यम से आप अच्छे तरह से पढ़ाई भी कर सकते हैं क्योंकि systematic अगर आपको पढ़ाई करना है तो हमारे app को download करना ही होगा चरी तो आपको स्टार्ट करते हैं टोपिक को periodic table को अगर आपको समझना है तो जब कभी आप periodic table को देखते हो तो कुछ ऐसा periodic table आपके सामने नजर आता है इस periodic table में खास बाते क्या है धेर सारे box दिये होते हैं और नजाने क्या क्या इस box में कुछ लिखा होता है और periodic table का अलग-अलग रंग भी देखने को मिलता है मतलब अगर आप google पे सर्च करेंगे periodic table तो आपको अलग-अलग रंग के periodic table मिल जाते हैं समझ में नहीं आता कि ये रंगीन बस जानबुच के बनाया गया है यानि इसको अच्छा दिखाने के लिए या फिर हर रंग के पेशे कोई कहानी है तो जो कुछ भी है आज उस सभी तत्यों के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ चलिया करते अपने topic को topic के starting आज मैं आज मैं अलग धंग से करने वाला हूँ क्योंकि आज मैं किताबी भासा में आप से बात नहीं करूंगा जो किताबों में लिखा होता है उसके बारे में बिल्कुल नहीं बात करूंगा क्योंकि उसकी वज़े से आपको confusion हो सकता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों लोग पढ़ने चलते हैं Modern Periodic Table को एक बात याद रखे Modern Periodic Table जो होता है न इसमें बहुत सारे row और column होते है यह row क्या होता है सर यह column क्या होता है सर दोस्तों आपको पता होगा Horizontal जो चीज़ें होती है 36 जवस्ता में दो चीज़ें होती है उनको क्या बोला जाता है उनको बोला जाता है row और column क्या होता है जो सीधा सीधा होता उसको column बोलते हैं जैसे आप सिखा जाता है दो column बनाओ, तो आप क्या करते हो, column ऐसे इने बनाते हो, यह column होता है, यह column होता है, और अगर आपने यही पैसे से खीज दिया, तो यह क्या बन जाता है, यह row बन जाता है, तो आप समझो, यह वाली जो रेखाए होती है, row side में होती है, और यह वाली रेखाए क्या होती है, मतलब की पूरा का पूरा periodic table ये horizontal और vertical boxes से मिलकर बना है और एक-एक box को क्या बोलते हैं इसमें नाम दिया जाता है blocks कहा जाता है क्या कहा जाता है उस box का नाम क्या दिया जाता है blocks कहा जाता है दोस्तो एक बार आप वीडियो देख लो बहुत मज़ा आने वाला है सुनो करा ये रंगीन periodic table क्या होता है या इतना रंगीन क्यों होता है क्या रंगों का कोई खास मतलब होता है या फिर रंगों के क्यों सजावट के लिए आप दर्स आये गया उसके बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तो इस periodic table में इतनी छोटी छोटी बाते चिपी होती है कि जिनके बारे में आप सोच भी ने सकते हो आपके सामने periodic table आता है लेकिन कभी आपने ध्यान से देखा नहीं आज मैं आपसे हर बारीकियों के बारे में चर्चा करूँगा हर बारीकियों के बारे में चर्चा करूँगा जो आपने अपनी आँखों से आज तक नहीं देखा मैं उन बारीकियों के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ थोड़ी से बाते और सुन लिजिए करा मैं आपको औरो की तरह इस तरह से नहीं पढ़ाऊंगा कि हिलीना ने की रब से फर्याद बेटा मांगे कार सेंटरों बापरे यह सब मैं आपको नहीं पढ़ाने वाला हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को दोस्तों मैंने अभी cover page पे लिखा था कि आपको मैं बताऊंगा एक magic number के बारे में यह magic क्या है क्या है magic पूरे periodic table का सार है निचोड है जी हाँ यह magic number अपने आप में निचोड है मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि इस magic number को मैंने बनाया है लेकिन हाँ इस कहानी का पूरा आधार पूरा बेस इस magic number यह है magic number के आधार पर आप पूरे के पूरे इस कहानी को पता कर सकते हो कि कैसे आखिर में magic number के आधार पर periodic table काम करता है अगर आपको सीखना magic number के बारे में जो कि क्या है दो आठ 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 2 बार है इसी magic number पर पूरा periodic table based है, आप नहीं जानते होंगे साइट, लेकिन सुनते चलिए मेरी बात, लिख रहा है कि यह periodic table जो हम देख रहे हैं, हमने देखा कि इसको सबसे पहले periodic table को किसने बनाया था, तो उस बैज्ञानी का नाम है, मोजिले, क्या नाम है, मोजिले नाम के के लिए पहला question आप इसको याद रखे, दूसरा है कि परियाडिक table में, जिनको भी रखा गया है, यानि जितने भी तत्व हैं, इनको जिन चिन चीजों को इसमें रखा गया है, उनको atomic number के आधार पे रखा गया है, atomic number को हिंदी में परमाडु क्रमांग करते हैं, क्या करते ह interval के बाद एक ऐसे element आते हैं, जो अपनी property को repeat करते हैं, नहीं समझे आपना, अभी मैं आपको periodic table दिखाता हूँ, और बताता हूँ कि कैसे कोई property अपने आपको repeat कर रही है, ठीक है, उसके बारे मैं बताता हूँ, दोस्तो एक ऐसा magic number है, जो पूरे periodic table की जान है, जान है, सुन जाना चाहता हूँ कि पहले आप इस magic number को समझो, क्योंकि जब तक आप magic number को नहीं समझोगे, तब तक आप इस periodic table पे concept clear नहीं कर पाओगे, सुनो ध्यान से, मैंने इसलिए periodic table को दोस्तो यहाँ पे hide किया हुआ है, पीछे से blur किया हुआ है, कि आपका ध्यान सित most important चीजों प चीजों और याद रखो, अगर मैं बात करूं ऐसे वाले किसकी column की बात करूं, तो रो की संज्या कितनी होती दोस्तों, कुल 7 होती है, मतलब ऐसे करके, अगर ऐसे देखो, 1 रो होता है, 2 रो होता है, 3 रो होता है, 4 होता है, 5 होता है, ऐसे 7 होता है, अगर मैं column की बात करूं तो column की संग्या कितनी होती दोस्तों यहाँ पर कुल column होते हैं 18 कितने column होते हैं 18 18 में column को 0 column भी कहा जाता है आपके exam के लिए दूसरा महत्तोपूर प्रशन दूसरा नहीं तीसरा महत्तोपूर प्रशन पहला मैंने बताया कि पिरियाडिक टेबल बनाया किसने मोजिले ने बनाया यहाँ पर row की संग्या कितनी होती है 7 row बने होते हैं कैसे होते हैं जो row होते हैं horizontal होते हैं यह 7 row होते हैं कितने होते हैं 7 row होते हैं पट्टी गिना होगे 1,2,3,4,5,7 होते हैं और यहाँ पर देखेंगे अगर ऐसे से गिनेंगे, लंबे लंबे वर्टिकली गिनेंगे, तो इनकी संख्या कितनी होती है, 18 होती है, तो याद रखे, 18 वाले कोई 0 कॉलम भी कहा जाता है, मैं सीरे 18 वे नंबर पर आ करके आपको कुछ चीजें सिखाना चाहता हूँ और बता हुआ है, भाई ये लास्ट में क्यों है, उसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आप मेरी बास सुनिए, दोस्तों यहाँ पर हिलियम जो है न, हिलियम का परमाड उक्रमां कितना होता है, दो, मैजिक नंबर काता है, कि सबसे पहले क्या आएगा, दो आएग दिया है, तो आठ दो दस हो गया, दसमे नंबर पे कौन सा आता है, नियान, ये दस जोड़ गया, फिर से कह रहा है कि एक बार और आठ जोड़ दिए, जो उत्तर आया उसी में आठ जोड़ दिजिए, तो दसमे पे नियान है, उस दसमे फिर से मैंने आठ जोड़ दिया, त सभी ने सुना होगा कभी-कभी परिक्षा में प्रशन आता है कि भाई ये जो बिजली के बल्ब होते है इसमें कौनसी गैस भरी होती है तो हम कहते है भाई आरगन गैस भरी होती है क्या होती है आरगन और पता है ये सभी अक्रिय गैस है इनको noble gas भी कहा जाता है इनको inert gas भी कहा जाता है क्यों कि ये इसका उर्जास्तर जो होता है वो full होता है क्यों full होता है कैसे full होता है वो मैं भी आपको बताऊंगा थोड़ा सा वेट दीजी मेरे carding पड़ेंगे तो आपको चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगे, ठीक है, फिर देखे, magic number काता है, कि इसका मतलब है कि अगले बार हम 18 एड़ करने वाले हैं, जी हाँ, यानि आरगन 18 में नमबर पे है, तो 18 में यदी 18 और एड़ कर दिया जाए, तो क्या आ जाएगा, 36 आ जाएगा, तो चाउन नमबर पे जिनान आता है, क्या आता है, जिनान आती, वो भी एक अक्रीग ऐसा है, ठीक है, उसके बाद क्या आता है, उसके बाद आपको एड़ करना 32, तो चाउन में 32 और एड़ कर दीजे, तो 32 कैसे एड़ करेंगे, चाउन 10, 64, 10, 74, 10, 84, दो 86, तो 86 वाले पे कौ पूछा जाता आपसे परिक्षा में, कि कभी अगर सुनामी आने वाली है, कभी मालीजये भुकम पाने वाला है, ज्वाला मुखी फटने वाली है, तो ऐसे में Y-Mandel में एक गैस की मात्रा बढ़ जाती, कोंसे गैस की मात्रा, रेडाउन गैस की मात्रा बढ़ जाती, वह यह तो आप इसको याद रखे, दोस्तों मैं आपको कुल मिलाजुला की बात आना चाहता हूँ, कि यहाँ पर जो सीरियल है न, वो इसी क्रम पे भरे होते हैं, इसलिए तो मैंने कहा यह एक मैजिक नमबर है, अब आपको कि सर, क्या पूरा का पूरा पूरा पिरियोडिक टेबल इसी फार्म ने भरा होता है, क्या पहला वाला भी ऐसे भरा होता है, हाँ भाई हाँ, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, आप कोई भी यहाँ से कॉलम उठालो, हर कॉलम इसी तरीके से भरा होता है, हर कॉलम इसी तरीके से फिल होता है, सर आपने इसी को आपसन में क्यों मा चलो ये तो magic number ऐसा रहा अब बच्चे ने पूछा, सर, क्या इस magic number में जो ये magic number दिया है क्या magic number सिर्फ column wise काम करेगा या फिर ये ऐसे भी काम कर सकता है ऐसे मतलब कैसा? row wise भी काम कर सकता है दोस्तों, ञेublic number इसलिए तो है क्योंकि ये row के wise भी काम करता है यह लंबी लाइने जैसे यहाँ पर 1 है 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो मैंने बताया था है कि 7 फुल मिला के column कहा जाता है इनको यह vertical होते हैं इनको column कहा जाता है chemistry के भासा में दोस्तो column के अलामा इनका एक और नाम है वो कहते हैं period क्या बोलते हैं period बोलते हैं ठीक है horizontal बोलते हैं इसको 36 कार बोलते हैं ठीक है और इसको row के अलामा इसको groups का भी नाम दिया जाता है क्या नाम दिया जाता है? groups का भी नाम दिया जाता है तो ऐसे group होते हैं और ऐसे period होते हैं क्या आप याद कर सकते हैं मेरे इतनी बात को दोस्तो एक एंग पॉइंट को याद करो मैं periodic table का सार बता रहा हूँ इस तरह से आपको कहीं नहीं मिलने वाला है एक एक step पढ़ो वादा मैंने किया है न चैलेंज भी किया है आपको चीजें सिखा कर रहा हूँगा थोड़ा सा आप धीरे धीरे चलो एक एक step चलते है चलो अगली बात अब हम लोग याद रखते हैं दोस्तो मैंने यहाँ पर बाकी चीजें को पीछे करके एक चीज हाइलाइट किया हुआ है यहाँ पर आपको hydrogen दिख रहा है यह जो yellow color से लिखा हुआ है और यहाँ पर helium दिख रहा है ठीक है hydrogen पहले नमर पे दिखता है helium आखरी नमर पे दिखता है अगर आपके mind में बात आ रही ही कि क्यूँ hydrogen पहले पे दिख रहा है क्यूं helium इसके बगल में नहीं दिख रहा है हो सकता है आपके मन में ऐसी बाते आए आपने सायद कभी सोचा नहीं नहीं भी आई है तो अब सूचिए भाई हाइड्रोजन यहाँ दिख रहा है हिलियम यहाँ दिख रहा है इसके पीशे रिजन क्या है दोस्तों पता है मोजिले ने क्या किया था किस कांसेप पर उनके दिमाग में क्या आया किस periodic table को उनों ने बनाया अगर उनके दिमाग किस thinking को पकड़ ले ते periodic table का सार आपको पता चल जागा वो यार यह बात है हाँ यह बात है सुनो दोस्तों मैंने आपको पढ़ाया कि परमाडु का जो नाभिक होता है उस नाभिक में दो चीज़ें पाई जाती है एक proton होता है एक neutron होता है और electron जो होता है उस नाभिक के चारो और चकल लगाता है यह बृत्ति कच्छा पर चकल लगाता है और बहुत सारी कच्छाएं होती है चार तरे की कच्छाओं के बारे मैंने आपसे चर्जा किया था K, L, M, N ठीक है और मैंने 2N2 आपको बताया था कि एक एक कच्छा में अधिक्तम कितने electron रह सकते है इसको orbit का नाम दिया जाता है कच्छा को orbit कहा जाता है इसके लाओ मैंने आपको उप उप कच्छा के बारे में बताया था जिसको सब orbit करते हैं जिसको हम SPD अपने बार्ट देते हैं दोस्तों अगर मैं इस hydrogen की बात कर दूँ तो मैं खाली इतना काना चाहता हूँ कि जिव magic number मैंने आपको बताया वही magic number लेके चलिएगा दोस्तों यहाँ पर क्या है ना कि भाग देना है आपने छोटे जब आप छोटे छोटे बच्चे थे तो आप भाग देते थे और आपसे पूछा देता था कि कितना सेस बचा है भाई वो सेस अगर आपने पकड़ लिया न यह पूरे रो का और कालम का निचोड मिल जाएगा सुनो कहानी क्या है दोस्तों मैं अभी कहानी में आपको यह बताना चाहरा हूँ कि हाइड्रोजन दोस्तों क्या आप दो से भाग दोगे तो यहाँ क्या बचेगा यह तो विचारा अकेला इसके पास एक ही लिट्टरान है इसलिए यहाँ पर पहले नमबर पर हाइड्रोजन दिखता है पहले वाले मैं सीधा मैं अभी रो की बात ना करके मैं अपनी बात कॉलम पर करता हूँ ठीक है मतलब ऐसे बताता हूँ तो हाइड्रोजन है यहाँ पर हाइड्रोजन के ठीक नीचे यहाँ पर हिलियम होता है, यहाँ पर लिथियम दिया हुआ है, लिथियम नंबर 3 पर आता है, लिथियम किस पर आता है दोस्तों, 3 नंबर पर आता है, दोस्तों रता हो अगर 2 से भाग देंगे तो लिथियम में कितना बचेगा, एक बच जाएगा, जहाँ जहाँ एक बचता ह है ना वो यहीं पर आते हैं वो यहीं पर आते हैं नहीं विश्वास हो रहा है ना अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ बस थोड़ा से समय दो क्योंकि slide काफी आगे जाना पड़ेगा इस वज़े से मैं या पर दिखाने ही पा रहा हूँ दोस्तों ये lithium है hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, chlorine, neon ठीक है यहाँ पर sodium दिया हुआ है sodium को na लिखते हैं और sodium 111 नमबर पे आता है किस नमबर पे आता है 111 नमबर पे चलो magic नमबर से भाग देते हैं देखो 8 और 2 मिला कर कितना हो गए 10 10 तो भड़ गए हैं बचा कितना बचा कितना एक बचा है तो यार यहाँ पर जितने लोग भी दिये गए हैं सब में जब तुम भाग देते जाओगे इस element को मिला कर पूरा करते जाओगे तो सेस्फल एक बचेगा सर इसका मतलब है कि जो दूसरे वाले कॉलम में दिया है वहां सेस्फल दो बचेगा जो तीसरे वाले में दिया वहां सेस्फल तीन बचेगा जो चौते वाले में दिया वहाँ सेस्पल चार बचेगा, हाँ, यही तो concept है, अभी सिखाता हूँ, घबड़ा मत, थोड़ा सा वेट करो, साथ दो, पूरा निचोड लेकर आया हूँ, अब देखो यहाँ पर कहा है ना, आज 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 सिरफ इदर रोप्या आजाओ, यह hydrogen है, यह helium दिख रहा है, यह पह नियान तक हम लोग आ गए, यह हो गया, यह आपका दूसरा वाला रो चलना है, घब है, फिक है, रोख हम लोग क्या बोल सकते हैं, ग्रूप से भी बोल सकते हैं, इसको भी आप याद रखेगा, ठीक है, आज आते हैं तीषरे पर, तीषरे पर देखिए, सोडियम, Maxim, मेगनिशियम, सोडियम, मैगनिशियम, देखें, मैगनिशियम 12 पे दिया है न, आप ध्यान दो, चलो आप थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, मैगनिशियम किस नमर पे दिया है, 12 पे, देखें 8, 2, 10 से अगर कट जाएगा, इसमें 10 घड जाएगा, ठीक है, तो मेकसिमं कितना घड़ सकता है, यही तो घड़ सकता है, तो बचेगा कितना, दो बचेगा, इसलिए इसको नमबर दो पे रखा गया, इधर से नमबर दूसरे वाले पे रखा गया, समझ में आ रहा है, यह आपको समझना है, तो चलो देखो sodium, magnesium, magnesium के बाद क्या आता है, अलमूनियम आता है श्रिलिकान आता है, फास्पोरस आता है, ठीक है, फास्पोरस बस सलफर, क्लोरीन, आरगन आता है बस ऐसे करके आप लाइन से पढ़ते जाओ, समझ में आ रहा है, यह आपका तीसरा हो गया, चौथे रोपे आएंगे दोस्तों चौथे रोपे आएंगे, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर potassium, potassium potassium को के लिखा जाता है, पी नहीं लिखते हैं, potassium, potassium किस नमबर पर है, दोस्तों यहाँ पर ज्यां से देखेंगे, potassium, तो एक किसमे आप जोड दीजे न, कितना आ जाता है भाई, यहाँ पर दो था, और यहाँ वाला कितने पर था, lithium, lithium कितने पर था, hydrogen, helium, lithium यहाँ पर तीन नमबर था, देखेंगे ऐसे आप निकाल भी सकते हो, देखो, यहाँ पर hydrogen था, यहाँ पर lithium था भाई, hydrogen एक नमबर पे है lithium तीन नमबर पे, क्यों, क्योंकि इसे hydrogen में दो जुड़ा है, तीन आ गया, lithium lithium के बाद यहाँ sodium था sodium एक ग्यारा नमबर पे आ गया sodium मतलब यहन न, sodium मतलब एक मिनट, sodium मतलब क्या हो गया यहन ए, एक मिनट यहाँ यहाँ तो जोड़ना है, ठीक है, ती 11, 8 क्या हो जाएगा, 19, ठीक है तो 19 नमबर पे क्या हो जाता है, potassium आता है, यानि के वाला मान क्या हो गया, के का मतलब जहां के दिया, यहाँ पे क्या होगा, इसका परमाड़ कराम 19 होगा, यह सब मैं आपको सिखाऊंगा लेकिन अभी आप खाली मोटी मोटा समझो, मैं आपको यह दिखाना चाह रहा हूँ कि यह रो में कितने होते हैं तो यह आपको रो दिखा रहा हूँ, कि आप रो देखो ठीक है, यह रो देखो, दोस्तो एक चीज़ और मैं बताना भूल गया, ठीक है उसके वारे में मैं चर्चा कर लेता हूँ वो गजब का मैजिक यह भी यहाँ पर काम करता है दोस्तो जो यह मैजिक ट्रिक है ना मैंने आपसे कहा कि रो वाइज भी काम करता है देखो, यहाँ पर पहले नंबर पर दिख रहा है Nithium, Beryllium, 2 हो गया, Boron, Carbon, Nitrogen, Oxygen, Fluorine, Neon, देखो गीओ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, बोलो 8 हुआ की नहीं, 8 हुआ की नहीं, समझ रहे हो, तो पहले वाले, रो में दो, दूसरे वाले रो में 8, Magic Number हर तरीकी से काम करता है, फिर देखो, तीसरे वाले में भी 8 आएगा, कारा है जो तीस मेगनेसियम, उसमें भी total 8 element ही होंगे, कितने element होंगे total 8 element, चलो देख लेन कि 8 element है कि कितना element है देखो यहां पर sodium magnesium ठीक है, दो हो गहे albumoonium, silicone, phosporous, sulfur chlorine, argon, गिन्ती मारो दो, 3, 4, 5 6, 8 और 8 तो कितने हो गहें, यहां भी 8 हो गहें तो देखो तीसरे वाले कालम में भी 8 होता है इसके अंसवार है कि चौथे कालम में कुल कितने element दिखते हैं 18 element दिखते हैं तो देखो न द्यान से यहाँ पे चौथे वाले कालम में कुल 18 element नजर आएंगे कैसे देखें यहाँ पर potassium, calcium पिर यहाँ पर देखें, बीस के बाद 21, 22, 23, 24, ऐसे करते वे क्या करेंगे, आगे बढ़ते चले आएंगे, और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, तो आगे आपको क्या दिख जाएगा, कुल 18, मैंने आपसे कहा था, यहाँ से यहाँ तक कुल कितने होते हैं, गुरूप 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 आएंगे टोटल, पूरी लाइन भरी है ना, चौते नमबर पे 18 आता है, कर आप पाचमा जो रो है, उसमें भी 18 आइटम है, अच्छा, पहले से बता देता है, गजब, आपने कभी केर किया इस चीजो को, आप केर करो, तो देखो पाचमे भी क्या है, पूरा का पूरा 18 है, यहां से लेकर यहां तक पूरा का पूरा क्या है, जिनाम तक यह पूरा 18 आइटम यहां पर दे रखा है, कर आप पाचमे नमबर पे 32 आइटम है, अब देखते हैं, तुम 32 कहां से दिखाते हो, तो कर आप पाचमे, स्वारी कितने नमबर पे, यह 5 हो गया एक दो तीन चार पच्वे पठारा चटमे पर 32 आईटम है चलो देखते हैं चटमे नंबर पर कितना आईटम है दिखाते हैं यह देखो चटमे पर 32 भाई 18 तो यहां से यहां तक पूरा हो गया जिसमें लास्ट में रेडान आता है रेडान गैस यह अठारा आपका लोड़े गया इस वज़े से इसको पिरियोडिक टेबल से अलग कर दिया गया ठीक है तो यह हो जाते हैं 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 और 32 तो यह 32 हो जाते हैं दोस्तों यहां पर एक एलिमेंट है ठीक है जिसको लेंथोनाइट बोलते हैं उसी लेंथोनियम होता हो उ इसलिए इसको लेंथोनाइट से भी कहा जाता है अभी आगे इसकी भी कहानी मैं आपको बताता हूँ एक चीज़ मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है मेरे सामने जब कामरा चल ला है इसके माध्यम से मैं यह नहीं पता कर पा रहा हूँ कि यहां पर आपको दिखेगी तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा आपको समझेने में फिर भी चलिए क्लास चल ले ही तो लेते हैं कोई दिक्कत होता है तो आप बताएगा तो फिर से कर देंगे अब इसके बाद दोस्तों जो सात्वा रो है यह कुछ इंकंप्लीट है अभी इसमें धीरे-धीरे कितने इलिमेंट हो सकते हैं दो इलिमेंट दूसरे वाले रो में अधिक्तम आठ हो सकते हैं तीसरे वाले रो में आठ हो सकते हैं ठीक है चौते वाले में अठारा हो सकते हैं पांचमे वाले में अठारा हो सकते हैं च्छटमे वाले में कितना हो सकते हैं 32 और सात्वा क्या है दोस्तों सात्मा क्या है incomplete है हमने आज यही सीखा हमने आज यही सीखा plus column के लेके magic number की अगर मैं बात करूँ तो हमने यह सीखा कि हर column में जो कुछ भी दिया होता है अगर उसमें पहले number पे दो अले में है अगर उसमें हम art head कर दें तो यहां पे हमें सा 10 आइटम दिया होगा फिर इसमें art head करेंगे तो यहां पे 18 आइटम दिया होगा यह हमने साबित कर दिया उस चीज को हमने यहां से realize करके देख लिया है आगे बढ़ते हैं कुछ चीजे मैं आपको और समझाता हूँ लेकिन आप बताओ आपको समझ में आ रहे कि नहीं देरे देरे आएगा समझ में अभी बहुत को सीखना बागी है लेकिन आप periodic table में जो हमने पढ़ा कि कुल 7 period होते हैं और 18 group होते हैं अब बात आती है कि रंगों का क्या चक्कर है सर अभी तक तो आपने खाली आपको इतना बताया magic number का concept कि आप ऐसे चलो आप ऐसे चलो कोई फरक नहीं पड़ता है magic number ने आपको बहुत कुछ सिखा दिया अब बात आती कि रंगों का क्या चकर है बही अलग-अलग रंग दिखाए गया है न बही पता चलिला है कि यह एक साव सब पीला-पीला यह यह रंगों का चक्कर क्या है तो उसके बारे बात कर लेते हैं दोस्तो उससे पहले मैं चाहूंगा कि आप ब्लॉग के बारे में जान लो जो छोटे-छोटे हिस्वम बटे होते है yes pdf के बारे में जान लो दोस्तों मैंने कल भी आपको पढ़ाया था yes pdf क्या होता है यह उपकच्छा होती है इसको सब आर्बिट बोला जाता है yes जो उपकच्छा होती इसमें अधिक्तम इलेटरानों की संग्या कितनी हो सकती है 2 p वाले उपकच्छा में अधिक्तम इलेटरानों की संग्या कितनी हो सकती है 6 ठीक है d वाले में अधिक्तम कितनी हो सकती 10 और yf वाले में कितनी हो सकती 14 ठीक है तो आप इसको यार्द रखेगा इसी से निकलता है कि एक एक कच्छा में कितने क्च्छा में यह तो सब क्च्छा की बात हो रही है उप क्च्छा की बात हो रही है सब आर्बिट की बात हो रही है अगर हम बात करें आर्बिट की तो मैंने बताया था चार तरह की आर्बिट होते हैं K, L, M, N K में क्या होता है दो क्च्छा होती है एक उपक्षा होती इसलिए इसको yes रखा है मैंने yes में केवल दो होता है तो के वाली कप्षा में अधिक्तम इलेक्टरानों की संक्या दो हो सकती कप्षा में उपक्षा में नहीं यल वाली कप्षा के अंदर दो सब आर्बिट पाये जाते हैं में yes और p दोनों होता है तो 2 अधिक्तम हो सकते हैं yes में p में अधिक्तम हो सकता 6 2 और 6 को मिला कर कितना हो गया 8 हो गया समझ में हा रहा है इसी तरह से देखा जाए तो 2, 8, 18, 32 यह अधिक्तम इलेट्राणों की संक्या है कच्छा वाई जी खर हमने कल पढ़ा था आगे बढ़ते हैं कुछ अन्या चीज़े बताता हूँ दोस्तों यह जो spdf हैं यह पूरे periodic table में कुछ चीज़े हैं जिनको spdf के माद्यम से आपको समझना है दोस्तो spdf क्योंकि block हैं तो अलग-अलग block है starting की जो दो पाए एक सेकंड रुके मैं बढ़ा करके निखा देता हूँ यहाँ पर दिख रहा है आपको बाकी को blood इसलिए रखा गया है कि आप सब यार क्या हो जाता है बाकी को blood इसलिए रखा गया है कि आप समझ पाओ ठीक है तो यहाँ पर किवल किवल क्या है दो कॉलम आपको दिख रहे हैं जिनको yes ब्लॉक में रखा गया आप समझो कि किसको किस ब्लॉक में रखा गया अगर मैं p ब्लॉक की बात करूँ तो यह बगल वाले को p में नहीं रखा गया आप देख रहे हैं blur है p में रखा गया इतने मतलब यह 13 नंबर का कॉलम 13, 14, 15, 16, 17 और 18 13 से लेकर 18 नंबर के कॉलम तक जितने element हैं इनको P block में रखा गया इसको किस में रखा गया है? P block में रखा गया है ठीक है इसको याद रखेंगे अब क्यों रखा गया है? उसके पीछी region है दोस्तों यस वाले में यस अगर उपक्षा की बात कर दें तो मैंने अभी पीछे आपको पढ़ाया कि यस उपक्षा में अधिक्तम इलट्रानों की संग्या कितने हो सकती है? 2 तो याद रखें क्योंकि हमने अभी पीछे एक चीज़ और पढ़ा है कि यहाँ पर सेस्फल एक बसता है यहाँ पर सेस्फल दो बसता है तो एक और दो वाले अधिक्तम दो वाले में आ गये है इसलिए इंको यस ब्लॉक में डाला गया है अब यहाँ पर अधिक्तम तीन बचेंगे तो तीन वाले को यहाँ नहीं रखा गया अब देखिए यहाँ पर क्या है यहाँ पर d block आता है p block आता है yes pdf तो p block है यहाँ पर p block है 13 से लेके 18 तक की चीज़ें किसमें आती है p block में रखी जाती इनको p block के मतर दाला गया है उसके बाद d block की बात करूँ तो यह center वाले जो yellow वाले होते हैं इनको d block में रखा गया है yes p d और last में जो नीचे दिखते हैं उनको यफ block माना गया है इनको क्या माना गया है इनको यफ block माना गया है तो देखो ने starting के जो दो line है इनको yes block माना गया है इधर 13 से लेकर 18 तक के जो हमारे series है group है इनको क्या माना गया है इनको p block माना गया है बीच वाले को center वाले को d block माना गया है और नीचे वाले को f block कहा जाता है आगे बढ़ते हैं और block से अब आगे चलके और भी चीज़े बढ़ते हैं दोस्तों मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि यहाँ पर जो yes block है, यह color का मतलब क्या है, आप देख पा रहे हूँगे इधर जो है camel brown color है और यहाँ पर जो हलका सा green color दिख रहा होगा, ठीक है, तो यह color क्यों दिये गए, बही अलग-अलग periodic table में अलग-अलग color दिया जा सकता लेकिन, लेकिन याद रखे, कभी भी lithium का color जो होगा, वही sodium का color होगा, वही potassium का होगा, वही rubadium का होगा, और वही क्या होगा, अलग-अलग, francium मोगरा का color भी same होगा, कभी ऐसा नहीं कि lithium का color कुछ और हो, और sodium का color कुछ और हो, ऐसा impossible है, मैं आपसे कहाना चाहता हूँ, कि यहाँ पर जो color की बात कर रहा हो ना, मैं कहाना चाहता हूँ, कि इनका color हमेशा एक जैसा होगा, यह कभी बदल नहीं सकता है, और इनका color एक जैसा होगा, ठीक है, यह पूरी पट्टी एक जैसी होगी, इसका मतलब क्या है, लिकरा दोस्तो, यस block के अंदर, दो तरह के आपको दिखाई दे रहोंगे, दोस्तो, इसमें से जो पहला वाला block है, पहला वाला जो रंग दिख रहा है, इसको बोलते है, alkaline metals, क्या बोलते है, alkaline metals, alkaline metals कहा जाता है, alkaline metals को हिंदी में कहा जाता है, छारी धात्वी, क्या कहा जाता है, छारी धात्वी, देखें, उसे काटा भी जा सकता है क्योंकि यह धातुएं है और धातु की खासियत होती कि धातुएं के अंदर चमक होता है कैसे याद करेंगे सोना क्या है धातुएं क्या सोने चांदी के अंदर चमक नहीं होती है तो आप याद रखेगा कि धात्वें चमकदार होती हैं तो यहाँ पे जो छारी धात्वें हैं ये भी चमकदार होती हैं ये चमकदार होने के साथ साथ मुलायम भी होती हैं एक और इनकी खासियत होती है इनकी मैं करेक्टर बता रहा हूं इनका करेक्टर मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या कि पहली बात मुलायम होता है दूसरी बात चमकदार होता है तीसरी बात एक मानक ताप और दाप पर इन पर अभिक्रिया सुरू हो जाती है और हाई मतलब क्या होती है उच अभिक्रिया सीले मानी जाती है ये जो धात्मी होती है ये बहुत तेजी से अबक्रिया करती है दोस्तों ये भी माना जाता है कि ये इतनी तेजी से अबक्रिया करती है कि ये वाई उसे भी अबक्रिया कर लेती है अब समस्या खड़ा हो गया कोई चीज वाई उसे अबक्रिया कर लेगी आप समझो, वो चाहे चार आपसन जैसे भी बने हों, लेकिन उसमें इसी का नाम होगा, वो चाहे लिथियम होगा, चाहे सोडियम होगा, चाहे पोटेसियम होगा, चाहे रुबैनियम होगा, फ्रेंसियम होगा, वो यही होंगे, कुछ दूसरा नहीं हो सकता, क्योंकि यही वो धातु है जो पहले वाले पे आते हैं ठीक है जिनके electron को समझो मुद्धा यहां पे था दोस्तों मिट्टी की तेल में sodium को नहीं potassium को भी रखा जाता है, lithium को भी रखा जाता है तो आप अपना concept clear कर लीजे, ठीक है क्योंकि ये बहुत तेजी से अविक्रिया सील होती है इसलिए इनको तेल के अंदर रखना पड़ता है ताकि Y से अविक्रिया न कर पाएं, ठीक है अब जब इतनी अपक्रिया करती है तो Y मंडल में मुक्त वस्था में भी नहीं प्राप्त होती है इनका निर्मार किया जाता है या इनको अलग से लाया जाता है तो alkaline metals आप याद रखेगा alkaline, alkaline बार-बार निकलता है alkaline metals से याद रखेगा दूसरा जो green वाला है दोस्तो इनको यस ब्लाक में जो हरे रंगी पट्टी में यहाँ पर दिख रहा है इसको alkaline, earth, metals बोला जाता है हिंदी में छारी या पार्थी उधात में कहा जाता है थोड़ा संतर है यह हाई, बतलब बहुत जादा आपकिरिया सिल नहीं होती है थोड़ी सी कम चमकदार होती है और इन पर कोई तापोप का बहुत जादा प्रभाव नहीं पड़ता यह दो-तीन मुद्दा है तो इसलिए पुराने समय में जो रासायन बैग्यानिक थें वो इसे मृदा का रूप मानते थें खास करके छारी मृदा का रूप मालते थे क्योंकि इनके गुड़ उस छारी मृदा से मिंते जुबते थे तो यहाँ पर जो दूसरे वाले में दिया है जैसे बेरिलियम हो गया सब मिट्टी से संबन्नित हैं आप देखो आप अगर क्रिशिवी घ्यार्म पड़ोगी उसमें बेरिलियम का पता चलेगा पता चलेगा पौदों में मिट्टी में इस चीज की कमी होने से पौदे को कोई नो कोई रोग हो जाता है तो क्या होता है वह Berylium होता है वह Magnesium होता है वह KЕल지um होता है वह जो है आपका चूना होता है वह भी रखाइल को मुक्तवस्तान मिलता है मिटी में धीक है तो याद रखेगा यह हो गया Istranium हो गया Barium हो गया Radium हो गया तो आप इनको याद रखेगा ठीक है चली आगे बढ़ने दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं P black में आते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि P black last में दिखता है yes block पहले दिखता है, p block लाष्ट में दिखता है अब देखो p block में 4 color दिये हैं एक तो ये वाले color है, ठीक है जो आपको cream color दिख रहा होंगे एक गुलावी वाला रंग दिख रहा होगा एक आस्मानी रंग दिख रहा होगा एक red color दिख रहा होगा यह चार रंग यहाँ पे दिखते हैं और चारो रंग की अपनी अपनी विजेस्ता है अब देखो यहाँ पे जो पहला वाला मैं लेता हूँ यह जो क्रीम कलर दिख रहा है इसकी विजेस्ता लेता हूँ जिसमें यहाँ पर ऐलमूनियम दिख रहा है ठीक है तो यह इसकी पहले ही D block में रखा गया है, क्योंकि Yes में इनको P में रखा गया है, उसको D block में रखा गया है, हम लोग आम बोल चाल की भाहसा में Yes P D F बोलते हैं, इसलिए मैंने Yes P D F रखा है, तो पहले मैंने Yes पढ़ाया, अम मैं P पढ़ा रहा हूं, D वाली block की जो धातुएं हैं, वो संक संक्रमण वाली धातुएं, संक्रमण मैं बहुत तेजी से संक्रमण करती हैं, और ये संक्रमण के ठीक बाद वाली धातुएं हैं, इसलिए इनको Post Transition कहा गया, उसको Transition Mittals कहा जाता है, एक और चीज बता दूँ जिस पे आपका ध्यान नहीं जाता है, अगर मैं सबसे स्टा मैंने बड़ा मेहनत करके दोस्तो इस Topic को तयार किया है, उमीद है आपको बड़ा ही अच्छा लगेगा और बड़ा मज़ा आ रहा होगा, थोड़ा सा टिपिकल नजर आ सकता है, बट है नहीं, अगर लगता आपको टिपकल आप इस वीडियो को दो बार देखो, आपको औ Standard Way में होता है, जैसे जैसे इस Periodic Table में हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, क्या होता है Periodic Table में, हम Metal से Non-Metal की तरफ बढ़ते हैं, पता है आप यह Metal से दीरे दीरे आप Non-Metal की तरफ आ जाओगे, यह पता है नीले वाले जो दिख रहे हैं, यह Non-Metal आइटम है, सबसे Last में जाएंगे, तो Non-Metal हो जाएंगे और एकदम Last में चले जाएंगे, तो Nobel Gas आजाएगा, क्या जाएगा, Nobel Gas आजाएगा, Nobel Gas अक्री Gas आजाएगा, ठीक है, तो आप उसको भी याद रखें, तो यह जो Post Transition होते हैं यह संक्रमों परांधातु होते हैं, इसके बारे में नान-Metal के बीच में हैं, यह Metal-Metal के बीच में हैं, इसका मतलब क्या है, कि दोस्तों इसके अंदर Metal और Non-Metal दोनों के गुड़ पाए जाते हैं, इसलिए दोस्तों इनको Metal-Metal कहा जाता है, आपसे परिक्षा में प्रस्न पूछता है, Silicon, Zermanium, नाम सुना है ना, यह सब अर्धचालक के रूप में प्रयोक किया जाते हैं, क्योंकि यह ना तो पूरी तरह से Metal होते हैं, और ना तो पूरी तरह से Non-Metal होते हैं, तो याद रखिए, जैसे Boron हो गया, Silicon, Germanium हो गया, Archenic हो गया, ठीक है, Polonium हो गया, यह सब क्या, यह सब Metal-Light होते हैं, Non-Metalic नहीं एसे Metal-Light होते हैं, क्यों, क्योंकि यह पूरी तरह से Metal भी है, और पूरी तरह से Non-Metal भी नहीं है, नहीं है, दोनों के बीच के होते हैं, तो इसमें दोनों तरह की विशिस्ताएं पाई जाती हैं, आगे बढ़ते हैं, Non-Metal, यह Blue-Rung से जो दिख रहे हैं, यह Non-Metal कहे जाते हैं, क्या कहा जाते हैं, नान मिटल, यानि सीधा सीधा बोलो ओधातू, क्या बोलते हैं, इनको ओधातू कहा जाता है, नान मिटल कहा जाता है, वैसे अधातू की कोई परिभासा नहीं दी गए, जिस तरह से बुरे बैक्ति की कोई बरिभासा नहीं होती है, बुरे बैक धातु का जो विसेस्ता होता है उसकी अपोजिट इकदम जो विसेस्ता होती है उधातु की होती है तो धातु हमने देखा कि मुलायम होती है इसमें कठोरता आ जाएगी वो चमकदार होती है ये कम चमकदार होती है चमकदार होने के साथ साथ तो बिद्दुत और उस्मा दोन कम होता है, दोस्तों, वहाँ पर कोथनांक और गलनांक का प्रभाव काफी ज़्यादा होता है, यहाँ पर इन दोनों का प्रभाव काफी कम बढ़ता है, जब यह पूरी तरह से मिटल में है, ठीक है नान मिटल से है, मिटल नहीं, जब यह पूरी तरह गैस क्या होते हैं इसके अपवाध माने जाते हैं चली आगे बढ़ते हैं नोबेल गैस अक्री गैस इनर्ट गैस जिसे करते हैं उसके बारे में जान लीजिए करा अठर में ग्रूप को जीरो ग्रूप भी का जाता है और उसी में नोबेल गैस दिखाए गए है करा अक्री गैस उन गैसों को कहते हैं जो साधर्त रासाइनिक अविक्रिया में भाग नहीं लेते हैं सदा मुक्त वस्था में पाये जाते हैं मुक्त वस्ताम होते हैं, रासेनिक अविगरिया में भाग नहीं लेते हैं, इसलिए तिनको अक्रिय गैस कहते हैं, अक्रिय, जो क्रिया नहीं करते हैं, अक्रिय, समझ रहे हैं ना, तभी इनको अक्रिय कहा जाता है, नोबेल गैस कहा जाता है, आज कल अक्रिय गैस कहने के जो आज हमें ज्यांत हो चुके हैं, यह लास्ट में रेडवाले में दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको हिलियम दिख रहा होगा, नियोन है, आरगन है, क्रिप्टान है, जेनान है, रेड़ाउन है, यह सभी अक्री गैस में आते हैं, यह P-Block है, इसके बाद आता है दोस्तो D-Block, अब D-Block, स्वारी, आ जाता है D-Block, D-Block दोस्तों सेंटर में होता है, आपको पता है, इसको transition metals काते हैं, इसको संक्रन धातु का आ जाता है, क्यों, क्यों कि इसके अंतीन कर्चा में इलेक्टरान मिसा प्रविस करते रहते हैं, तो यह जो होते हैं, यह 3 numbers लेकर 12 numbers त जाता है कि किस गुरूप से किस गुरूप तक की चीज़ें D-Block में रहती, तो यहाद रहते हैं, तीन से लेकर 12 तक, ठीक है, अच्छा, एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पर मुझे बताना है, एक चीज़ बताना है, ध्यान दीजिए, यहाँ पर दो अलग कलर, सब पीला दिया हुआ है, यह दो अलग कलर क्यों दिया गया, दोस्तों इसको बाद में कलर दिया गया, इसको जो कलर दिया गया, यह कलर बाद में दिया गया, बाद में कुछ चीज़ों को ढूड़ा गया, जो कि जिनकी विशेस्ता इन दोनों से मैच करती थी, खास करके, इन दोनों है जो 57 नमबर पर आता परमाड उक्रमंग 57 होता लेंथोनियम और दूसरा है 89 नमबर पर आता 89 नमबर पर आता एक्टीनियम होता है दोस्तों इने को मिला करके यफ ब्लाग बनाये गया इसी से मैच करते वे जो चीजे हैं उनको जुटा करके यफ ब्लाग मिलाये गया तो परमाड जाएट्स नम दे दिया गया रहा और जिनकी क्वाइय किकौलटीनियम से मैच करता है जिसका परमाड उक्रमंग कितना चाहेंगे तो मज़ा आएगा देखो एक दिक्कत और आ गई सामने है कि कुछ ऐसी भी चीजे चीजे हैं जिनको पीले रंग से लिखा गया है बवाल है यार सबको तो तुम काले रंग से लिखे थे दिख रहा है कि इसके पीछ अलका काला दिख रहा है ना सब तो तुम काले रंग से लिखे थे यार इनको पीला रंग से क्यों लिखा गया दोस्तो हमारे इस पिरियोडिक टेबल में, modern periodic table में जितने भी चीजों को पीला रंग से लिखा गया जैसे, जैसे कि hydrogen को पीला से लिखा गया हो सकता है, camera catch न कर भा रहे हो, दूसरा है helium परमाड उक्रमांग 2, ये भी पीला से लिखा होता है, नीचे है nitrogen ये भी पीला होता है, oxygen को पीले से, fluorine को पीले से नियान को पीले से, ये जितने को पीले रंग से लिखा गया है न, ये gas अवस्था में होते हैं अगर आपसे परिक्षा में पूछे कि बताइए पूरे periodic table में कितने ऐसे तत्व हैं जो gas अवस्था में पाए जाते हैं देखें आपर, hydrogen gas है, helium gas होता है, nitrogen gas होता है, आप बताओ, oxygen gas होता है, fluorine gas होता है, niyan gas होता है, chlorine होता है, chlorine होता है, chlorine पानी को साप करने के लिए इस्तमाल किया जाता है, ओभी gas होता है, आरगन जो bulb में होता है, ओभी gas होता है, krypton gas में होता है, zenon gas में होता है, redon gas में होता है, जो बताएं मैंने, कि वाइमंडल में इसकी मात्रा बढ़ जाती है, तो ये वो गैसे हैं, जो होता है, तो गिल लेजिए, एक, दो, तीन, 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 छै, छै, तीन, नौ, एक, दस, एक ग्यारा, एक ग्यारा ऐसे तत्व हैं, जो गया सवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है, तो याद रखी, इसलिए उनको पीले रंग से दिखाया गया, ठीक है, अब देखे, दूसरी बात आती है, कोई एक चीज, पूरे पूरे इस, जितना भी, यहाँ पर तत्व दिखाया गया है, इसमें, पिरियोडिक टेबल में, उसमें एक ऐसा है, जिसका कलर एकदम अलग है, की ओवर लेप, एक अकेला सेर, कौन सा है, ब्रोमीन, ब्रोमीन का परमाण करमांग होता है, कितना परमाण करमांग होता है, 35, यार सब मत रटा करो, जो काम की चीज़े हैं उसे पड़ो, 35 परमाण करमांग होता है, परमाण करमांग का, किसका ब्रोमीन का होता है, 17 नंबर के ग्रूप में आता है, 17 लाइन है न, क्योंकि इसके बाद अक्री गैसों की लाइन है, तो यहाँ पर आता है, तो याद रखे का, ब्रोमीन जो है दोस्तो, यह द्रव अवस्था में होता है, एक मात्र ऐसा चीज़ है, जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, और बाकी के जितने हैं, वो सभी ठोस अवस्था में होते हैं, तो यहाँ पर देखिए, यह सभी ब्लैक रंग से लिखे हैं, सभी ठोस वाले हैं, जो पीला रंग से लिखा है, वो गैस वाले हैं, यहाँ ब्रोमीन है, वो लिक्विड अवस्था में पाया जाता है, तो आज बताइए, कि आपको एक क्लास कैसी लगी, समझ में आया, या नहीं समझ में आया, अगर समझ में आया होगा, तो अभी आगे मैं और भी बातचीत करने वाला हूँ, इस पिरियोडिक टेबल पर, और इसका अगला पार्ट भी लाने वाला हूँ, उम्मीद करता हूँ, आपको मज़ा आया होगा, क्योंकि बड़ी मेंनस से क्लास तैयार की गए दोस्तो, तो अगर आपको क्लास अच्छी लगेगी न, तो प्लीज सेयर जरू से करेगा, चाहे आप किसी भी सोसल मेडिया से जुड़े हो दोस्तो, प्लीज, हाथ जोड़कर निवेदन है, इसका परड़ाम आप मुझे दीजिए, अगर आपको लगता है कि नहीं मैंने मेहनत किया है, हमारी टीम ने मेहनत किया, तो दोस्तो आप सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है, इसको आगे बढ़ाइए, जी बढ़कर आगे बढ़ाइए, ताकि जादा फिजादा लोग पड़ पाएं, समझ पाएं, आप सभी का धन्यवाद, मिलते हैं अंगले लेक्चर में, तब तक के लिए, जै हिन, जै भारत!